अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस के मौके पर देश भर में विशेष आयोजन हो रहे हैं, लेकिन राजस्थान के उदयपुर शहर में आदि योगी ग्रुप ने पर्यावरण संरक्षण को लेकर एक अनूठी मुहिम शुरू की है। इस मुहिम में पेड़ों के साथ योग अभ्यास किया जा रहा है और प्रत्येक योग करने वाले व्यक्ति को एक पौधा लगाने और उसकी देखरेख करने की सलाह दी जा रही है। आदि योगी ग्रुप के फाउंडर जसवंत मेनारिया ने बताया कि पिछले कुछ महीनों से उनके ग्रुप द्वारा यह विशेष मुहिम चलाई जा रही है। इसमें वे पेड़ों के साथ या पेड़ों के नीचे बैठकर योग के विभिन्न आसन करते हैं और आसपास के लोगों को भी इसके लिए जागरूक करते हैं। उनका मानना है कि योग और पर्यावरण एक दूसरे के समक्ष रहकर ही पूर्ण होते हैं। उदयपुर शहर की अलग-अलग जगहों पर जाकर यह विशेष योग क्लासेस भी ले रहे हैं, जिसमें बताया जा रहा है कि किस तरीके से पेड़ों के साथ योग किया जा सकता है। इस अनूठी पहल में पेड़ों पर शीर्षासन, सूर्य नमस्कार और अनुलोम विलोम जैसी अनेक योग मुद्राएं की जा रही हैं। योग की छात्रा मुस्कान जैन ने बताया कि पर्यावरण में हर पेड़ एक अलग मुद्रा में योग करता हुआ नजर आता है।
मैं मुस्कान जैन आदि योगी ग्रुप से आज हमने योग किया और पेड़ों के साथ में योग किया। तो ये जान के ये अच्छा लगा कि पेड़ के साथ में हमने योग किया, हमको बहुत पॉजिटिव एनर्जी आई। तो मैं यही कहना चाहती हूँ कि इस बार हमने देखा कि कितनी गर्मी हो रही थी, तो इंसान को जीवन में एक वृक्ष तो अवश्य लगाना ही चाहिए। अगर हम वृक्ष को देखेंगे तो वो खुद में एक योग करता हुआ दिखता है, वो अलग अलग आसनों में दिखता है।
इन दिनों गर्मी का प्रकोप काफी बढ़ गया है और इसका मुख्य कारण वर्षों की पेड़ों की कटाई है। जितनी मात्रा में पेड़ पौधे काटे जा रहे हैं, हमें उतनी ही मात्रा में पुनः पेड़ पौधे लगाने चाहिए ताकि पर्यावरण को स्वस्थ रखा जा सके। यह मुहिम न केवल योग का अभ्यास करने का एक नया तरीका है, बल्कि लोगों को पर्यावरण के प्रति जिम्मेदार बनाने का भी एक महत्वपूर्ण प्रयास है। इस पहल से न केवल योग को बढ़ावा मिल रहा है, बल्कि पर्यावरण संरक्षण की दिशा में भी एक सकारात्मक कदम उठाया जा रहा है। उदयपुर के लोग इस पहल का समर्थन कर रहे हैं और बढ़ चढ़कर इसमें भाग ले रहे हैं, जिससे यह स्पष्ट होता है कि योग और पर्यावरण संरक्षण को साथ मिलाकर कैसे एक सकारात्मक बदलाव लाया जा सकता है। तो इस अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस पर आइए हम सब भी एक पौधा लगाएं और अपने जीवन में योग को अपनाएं ताकि हम अपने स्वास्थ्य के साथ-साथ पर्यावरण को भी स्वस्थ रख सकें। local18 के लिए उदयपुर से निशा राठौड़ की रिपोर्ट।